नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vijay Bahadur आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब channel में। दोस्तों, जो लोग मेरा channel पहली बार देख रहे हों और अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब ना किए हों तो प्लीज़ चैनल, channel को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरे अगले जितने भी वीडियो आएँ उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं Sulphur medicine के बारे में। यह बहुत ही अच्छी मेडिसिन है दोस्तों। आज मैं इसके कुछ खास लक्षणों के बारे में बात करूंगा जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, Sulphur एक प्रधान एंटीसोरिक दवा है और इसके सभी रोग लक्षण गर्मी से बढ़ते हैं और, अ, ठंडे पानी से या ठंडी से घट जाते हैं। तो दोस्तों, इसका पहला लक्षण है, इसका रोगी दुबला पतला होता है, बहुत जल्दबाज होता है, अर्थात कोई काम बहुत जल्दी में करता है और हमेशा गंदा रहता है, उसको कोई न कोई चर्म रोग लगा रहता है हमेशा। तो ऐसे लोगों के लिए Sulphur बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और दोस्तों, Sulphur का अगला लक्षण है, Sulphur के लो-, रोगी को ठंडक खूब पसंद रहता है, ठंडी हवा भी खूब पसंद रहती है, लेकिन नहाना बिल्कुल नहीं चाहता। नहाने से उसका रोग लक्षण बढ़ जाता है। तो ऐसा लक्षण यदि मिले तो उसमें Sulphur देने से मरीज की समस्या धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है और उसके सारे सम-, सिम्टम ठीक हो जाते हैं। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, जब किसी रोग में ठीक चुनी हुई दवा, सिलेक्टेड दवा काम नहीं करती है, कोई फ़ायदा नहीं होता है, तो उस समय Sulphur दो एक डोज देने के बाद फिर उस मेडिसिन को, सिलेक्टेड मेडिसिन को देने से अच्छा लाभ मिलता है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, Sulphur के रोगी की मन की अवस्था बहुत ही खराब रहती है, बहुत उत्तेजित रहता है, हमेशा चिड़चिड़ा रहता है और किसी के साथ बात नहीं करना चाहता है, हमेशा सबके अंदर दोष ही देखता है। तो ऐसा लक्षण यदि मिले तो उसमें Sulphur देने से मरीज की ये मानसिक अवस्था धीरे-धीरे ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, इसके रोगी को एक प्रकार का मेनिया या उन्माद होता है, जिसमें रोगी मामूली सी चीज़ को बहुत ही कीमती समझ लेता है। वह कपड़े का एक टुकड़ा पहनता है और उसे ही बहुत अच्छा समझता है और अपने आप को समझता है कि मैं एक राजा हूँ या रानी हूँ, इस तरह की उसको फीलिंग आती है। तो यदि ऐसा लक्षण हो तो उसमें Sulphur देने से मरीज की ये समस्या धीरे-धीरे ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है, जब किसी उन्माद के रोगी में उन्माद के सभी लक्षण प्रकट न हों तो उस समय Sulphur का दो एक डोज दे देने से उसके मन की जो गुप्त अवस्था है वो पूर्ण रूप से सामने आ जाती है, जिससे कोई भी मेडिसिन सेलेक्ट करने में आसानी होती है। तो इसको देने से उसकी ये समस्या दूर हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है खुजली पर। खुजली हो, eczema हो, दाद हो या कोई चर्म रोग हो, उसमें बहुत खुजली होती है और खुजलाते समय बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत आनंद आता है, लेकिन खुजलाने के बाद उसमें भयानक जलन होती है। तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से ये चर्म रोग, दांत, खाज, खुजली जो भी है वो ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है रिकेट या सुखंडी पर। इसमें मांसपेशी सूख जाती है, स्किन सिकुड़ जाती है, पेट फूल जाता है और दिन के 10-11 बजे बहुत ही भयानक भूख लगती है और ब्रह्मताल माने माथे का ये भाग गर्म रहता है, दोनों पैर ठंडे रहते हैं। तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से मरीज की समस्या ठीक हो जाती है, उसकी जो ये रिकेट या सुखंडी की समस्या है वो धीरे धीरे ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है पुरानी सर्दी खांसी पर। सर्दी पुरानी हो, खांसी पुरानी हो और साथ में गला बैठ गया हो, लगातार खांसी आती हो, तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से ये खांसी और गला बैठने की दवा ठीक, दर्द ठीक हो जाता है। दोस्तों, पुरानी सर्दी खांसी के में हो, उसमें खांसी आती हो, गला बैठ गया हो, लगातार खांसी आती हो, तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से मरीज की ये खांसी और गला बैठने की समस्या ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है आँख की बीमारी में, यानी फोटोफोबिया। फोटोफोबिया का मतलब है उसमें रोशनी की तरफ देखने में बहुत ही कष्ट होता है, बहुत तकलीफ होती है और रोशनी की तरफ देखने पर आँख की तकलीफ बढ़ जाती है, आँख में दर्द होता है और लगता है जैसे काले काले बिंदु चारों तरफ तैर रहे हैं। और पढ़ने के समय आँख की समस्या बढ़ जाती है, आँख में थकावट मालूम होती है। तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से आँख की ये समस्या धीरे धीरे ठीक हो जाती है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है कान के ऊपर। कान के भीतर eczema हो जाता है, उसमें बहुत खुजली होती है और साथ में बहरापन रहता है, अर्थात रोगी को बहुत कम सुनाई देता है। तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से मरीज की ये कान की समस्या धीरे धीरे ठीक हो जाती है, उसका बहरापन भी ठीक हो जाता है। और दोस्तों, इसका अगला लक्षण है भूख पर। रोगी जब खाने बैठता है तो दो चार ग्रास खाते ही उसे लगता है कि उसका पेट भर गया है, उसको और खाने की इच्छा ही नहीं रहती है। और दिन के 10-11 बजे उसको लगता है कि उसके पेट में कुछ है ही नहीं, पेट बिल्कुल खाली है। उसे लगता है कि वो कई दिन का कई दिन से खाना खाया ही नहीं है। तो ऐसे लक्षण में उसे जो है ज़रा सा भी देरी बर्दाश्त नहीं होती है, वो तुरंत खाना चाहता है और खाने के बाद उसकी समस्या ठीक होती है। जो पेट में दर्द होता है या और जो समस्या रहती खाने के बाद उसे आराम मिलता है। तो ऐसे लक्षण में Sulphur देने से मरीज की समस्या धीरे धीरे ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं Sulphur के डोज और पोटेंसी के बारे में कि इसको किस पोटेंसी में और कितने डोज में लेना चाहिए। तो इसको 30 पोटेंसी में दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम, दो बार दो बार कुछ दिनों तक लेना चाहिए। तो दोस्तों, ये रहा मेरा वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो इसे आप अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरे अगले जितने भी वीडियो आएँ उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे भी मैं इसी तरह का homeopathic नॉलेजेबल वीडियो लेकर आता रहूँगा। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।